Hey guys, welcome to the walk around. मेरा नाम है हाशिम और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे न्यू जनरेशन सफारी के एक्सटी वेरिएंट और न्यू इनोवा क्रिस्टा के जीएक्स वेरिएंट के बीच और जानेंगे कोई एक विनर। तो बने रहिए मेरे साथ अंत तक, कहीं मत जाइए। दोस्तों, मैं हमेशा कहता हूं कि Walk around चैनल उन चुनिंदा चैनल्स में से है जो आपको टॉप वेरिएंट्स के साथ साथ मिड वेरिएंट्स और बेस वेरिएंट्स कंपैरिजन कंटेंट भी अपने चैनल के थ्रू प्रोवाइड करता है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन इस चैनल को अपार सफलता प्रदान कर सकता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ दोनों ही गाड़ियों की प्राइस बता देता हूँ। तो जहाँ new generation Safari X T variant की कीमत है सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ, तो वही new Innova Crysta G X variant की कीमत है अठारह लाख बारह हज़ार रुपये एक्स शोरूम मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। तो आप यहाँ देख सकते हो कि new Innova Crysta G X variant new generation Safari X T variant से उनसठ हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी है। और अगर ऑन रोड प्राइस को कंपेयर करोगे तो यही उनसठ हज़ार रुपये का प्राइस डिफरेंस लगभग लगभग एक लाख रुपये तक भी जा सकता है। तो क्या new generation Safari X T सस्ती होने के बावजूद भी ज़्यादा बेहतर है या new Innova Crysta G X महंगी होने के बाद भी अपनी एक्स्ट्रा कॉस्ट को जस्टिफाई करती है, ये हम वीडियो में आगे जानेंगे। तो अब हम यहाँ एक नज़र दोनों ही गाड़ियों के डायमेंशंस पर डाल लेते हैं। तो न्यू जनरेशन सफारी की लेंथ है चार हज़ार छः सौ इकसठ एम एम, विड्थ है एक हज़ार आठ सौ चौरानवे एम एम, हाइट है एक हज़ार सात सौ छियासी एम एम, व्हील बेस है दो हज़ार सात सौ इकतालीस एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ उनासी एम एम। दरअसल दोस्तों, आपको एक बात यहाँ बताता चलूँ कि न्यू जनरेशन सफारी का ग्राउंड क्लियरेंस वैसे तो मुझे कहीं मिला नहीं, बट न्यू सफारी जो है वो हरियर का ही एक तरह से सेवन सीटर वर्जन है और हरियर बी एस सिक्स का ground clearance Harrier B S four से छब्बीस एम एम कम हुआ है। तो जहां हरियर बी एस फोर का ग्राउंड क्लियरेंस दो सौ पाँच एम एम था, तो वहीं अब हरियर बी एस सिक्स का ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ उनासी एम एम है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी है पचास लीटर की। वहीं न्यू इनोवा क्रिस्टा की लेंथ है चार हज़ार सात सौ पैंतीस एम एम, विड्थ है एक हज़ार आठ सौ तीस एम एम, हाइट है एक हज़ार सात सौ पंचानवे एम एम, व्हील बेस है दो हज़ार सात सौ पचास एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ अठहत्तर एम एम और फ्यूल टैंक कैपेसिटी है पचपन लीटर की। तो आप यहाँ डिफरेंस देख सकते हो कि इनोवा सफारी से चौहत्तर एम एम लंबी है, इनोवा की हाइट सफारी से नौ एम एम ऊंची है, इनोवा का व्हील बेस सफारी से नौ एम एम बड़ा है और इनोवा की फ्यूल टैंक कैपेसिटी सफारी से पाँच लीटर बड़ी है। वहीं सफारी विड्थ में इनोवा से चौंसठ एम एम चौड़ी है। और रही बात दोनों ही गाड़ियों के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो उसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। टायर साइज़ की बात की जाए तो जहां new generation Safari X T में आपको two thirty five sixty R eighteen का टायर साइज़ मिलेगा, तो वही न्यू इनोवा जी एक्स में आपको two zero five sixty five R sixteen का ही मिलेगा।
अब बात करें फीचर्स की तो दोनों ही गाड़ियों में आपको बहुत सारे कॉमन फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जिनकी फहरिस्त काफ़ी लंबी है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जिस प्राइस पॉइंट पर आपको ये दोनों गाड़ियां मिलती हैं उस हिसाब से बहुत से गुड टू have features और मस्ट have features तो मिलना ही मिलना है। लेकिन यहाँ मज़े की बात यह है कि Safari xt सस्ती होने के बावजूद आपको बहुत सारे यूनिक फीचर्स ऑफर करती है, जैसे projector headlamps, fog lamps, dual function L E D D R Ls with turn indicators, rain sensing wipers, auto headlamps, eighteen inches alloy wheels. Innova G X में आपको सिक्सटीन इंच एलॉय व्हील्स ही मिलते हैं, roof rails, chrome strip on door handles, auto A C, cruise control. Innova G X में आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ तो क्रूज कंट्रोल फीचर मिल जाता है, पर मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ क्रूज कंट्रोल फीचर नहीं मिलता। Soft touch dashboard with anti nappa grain top layer, lumbar support, mood lighting, tyre pressure monitoring system, four tweeter speakers, connected car technology, reverse parking camera, cornering stability control, all four disc brakes और रोल ओवर मिटिगेशन वगैरह वगैरह। और अगर आप Safari X T plus variant लेते हैं तो उसमें आपको पैनारोमिक sunroof भी मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको एक्स टी वेरिएंट के ऊपर लगभग अस्सी हज़ार रुपये तक खर्च करना पड़ सकते हैं। अब इंजन्स की बात करें तो न्यू जनरेशन सफारी में आपको अब मिलता है एक टू लीटर का four cylinder Kryotec diesel engine जो वन सेवेंटी पी एस और थ्री फिफ्टी न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और ये engine six speed manual transmission और six speed torque converter automatic transmission के साथ आता है। और इस इंजन की माइलेज है sixteen point one four K M P L A R A I. वहीं इनोवा क्रिस्टा में आपको मिलता है एक टू पॉइंट फोर लीटर का फोर सिलेंडर डीजल इंजन जो अराउंड वन फिफ्टी पी एस और थ्री फोर्टी थ्री न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और अगर ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन लेते हैं तो उसके साथ यही टू पॉइंट फोर लीटर का four cylinder diesel engine three sixty newton metre का टॉर्क जनरेट करता है। और ये engine five speed manual transmission और six speed torque converter automatic transmission के साथ आता है। और इस इंजन की माइलेज है fifteen point one K M P L A R A I. बात करें अगर बिल्ड क्वालिटी की तो टाटा सफारी की बिल्ड क्वालिटी पर तो सवालिया निशान लगाने का कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इनफैक्ट आज के दौर में टाटा की किसी भी गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी पर कोई भी उंगली नहीं उठा सकता, फिर वो चाहे टाटा की एंट्री लेवल हैचबैक टियागो ही क्यों ना हो। टाटा की हर गाड़ी सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है। ऐसे में न्यू जनरेशन टाटा सफारी का अगर क्रैश टेस्ट होता है तो I am sure ये गाड़ी भी फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग स्कोर करेगी। वही बात करें इनोवा की बिल्ड क्वालिटी की तो इसे भी Asean Ncap में फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिली है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब लास्ट में आ जाते हैं वर्डिक्ट पर और जान लेते हैं कोई एक विनर। देखिए, अगर वैल्यू फॉर मनी के पर्पज़ से देखा जाए तो new generation Safari X T new Innova G X से ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि एक तो ये सस्ती भी है, फिर ये आपको काफ़ी ज़्यादा ऐसे यूनिक फीचर्स ऑफर करती है जो आपको new Innova G X offer नहीं करती है। परफॉर्मेंस और माइलेज के लिहाज से भी अगर देखा जाए तो new generation Safari new Innova से ज़्यादा बेहतर है। इंजन रिफाइनमेंट भी न्यू जनरेशन सफारी में मिलने वाले टू लीटर क्रायोटेक इंजन की ज़्यादा बेहतर है।
न्यू इनोवा में मिलने वाले two point four litre diesel engine से। और न्यू जनरेशन सफारी में आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन भी मिल जाता है, वहीं न्यू इनोवा में आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलता है। फिर न्यू जनरेशन सफारी में आपको तीस एम एम चौड़े और दो इंच बड़े टायर्स मिलते हैं जो इसके रोड प्रेजेंस को काफ़ी अच्छा बना देते हैं और तो और हाई स्पीड पर स्टेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी देते हैं और ख़राब सड़कों पर एक आरामदायक राइड देने का भी काम करते हैं। वहीं न्यू इनोवा जी एक्स को लेने के भी कुछ चुनिंदा कारण हैं। एक तो इसकी रिलायबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी जो इसका सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, जिसके आगे सफारी तो क्या कोई और गाड़ी भी नहीं टिकती है। फिर न्यू इनोवा आपको ज़्यादा स्पेशियस केबिन ऑफर करती है और ये सेवन सीटर के साथ साथ एट सीटर ऑप्शन के साथ भी आती है। और अगर बात आती है रीसेल वैल्यू की, तो यूज्ड कार मार्केट में S U V, M P V और एम you we segment में इनोवा जैसी रीसेल वैल्यू आपको सफारी तो क्या कोई और गाड़ी भी नहीं दे के जाएगी। तो ऐसे में अगर आप अठारह से उन्नीस लाख रुपए के प्राइस ब्रैकेट में कोई एक सेवन या एट सीटर कार खरीदना चाहते हैं और कंफ्यूज हो रहे हैं new generation safari X T और न्यू Innova जी एक्स के बीच, तो आपको value for money, performance and mileage, features और सेफ्टी फीचर्स के लिहाज से new generation safari X T पर जाना चाहिए। वहीं न्यू इनोवा जी एक्स को ख़रीदने का एक ही मुख्य कारण है और वो है इसकी रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी। अगर आप बेफिक्र हो के दस साल या दो लाख किलोमीटर तक गाड़ी चलाना चाहते हैं तो इस केस में न्यू इनोवा जी एक्स ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। अगर शॉर्ट में कहूँ तो अगर आप वैल्यू फॉर मनी कार चाहते हैं तो new generation safari X T आपके लिए ज़्यादा बेहतर है और अगर आप रिलायबल और ड्यूरेबल प्रोडक्ट चाहते हैं तो आपके लिए न्यू इनोवा जी एक्स ज़्यादा बेहतर है। अब फैसला आपको करना है कि आपकी चॉइस दोनों में से कौन सी होगी, या हमें नीचे comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। तो गाइज़ ये तो था एक छोटा सा comparison video between new generation Safari X T and new Innova G X. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तो जब तक के लिए bye bye, take care, drive safe, thank you, जय हिंद, जय भारत।